एम्यू की छवी को तार तार कर दिया था 2010 का ये वाक्या उसी सेक्शन 377 के उपर एक बहुत बड़ा तमाचा था प्रोफेसर सिरस का ये केस 2010 का है तुम रिक्षे वाले के साथ एक प्रोफेसर यहां कैसे? नमस्कार मैं हूँ आपके साथ महेर जैन और आज मेरे साथ है उमर अंसारी दोस्तों हमने अपने जिंदगी में अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्सिटी का नाम कई मर्दबा सुना होगा जाहिर है भारत में तीसरी सबसे बड़ी और सबसे मुकामी उनिवर्सिटी में से एक है अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्सिटी AMU यानि के अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्सिटी ने केवल एक ही नहीं बलकि ऐसे कई नगीने हमारे देश को उसके अलावा अंतराश्च्रे स्तर पर इस दुनिया को दिये हैं जिनोंने अपने शेत्र में एक से बढ़कर एक सफल कामों को अंजाम दिया है अलिगर्ड मुस्लिम उनिवसिटी में एडमिशन लेना उसमें दाखिला लेना हर छात्र का एक सपना भी होता है लेकिन अगर हम आपको कहें कि एक मरतबा इसी अलिगर्ड मुस्लिम उनिवसिटी के अंदर एक ऐसी वारदात ने अंजाम लिया था जिसने हम सभी के दिलों पर अंकित AMU की छवी को तार-तार कर दिया था तो इस मरतबा कता पेश करता है आप सभी के सामने उस वाक्यात की जिसने बलायत ताक रखी अलिगर्ड मुस्लिम उनिवसिटी की इजट दोस्तों ये वाक्यात है सन 2010 का जिब अलिगर्ड मुस्लिम उनिवसिटी के अंदर एक ऐसी वारदात ने अंजाम लिया जिसने पूरी इंसानियत को खास करके युनिवर्सिटी में बढ़ रहे स्टूडेंट्स को तमाम छात्रों को शर्मसार कर दिया था जी हाँ दोसो आज जिस धारा 377 यानि जिस सेक्शन 377 के हम लोग बात करते हैं 2010 का ये वाक्या उसी सेक्शन 377 के उपर एक बहुत बड़ा तमाचा था सेक्शन 377 यानि धारा 377 में हमारा भारते समविदान उन लोगों को वैवाहिक संबन बनाने की अनुमती देता है जो अपने ही लेंग यानि अपने ही जेंडर की लोगों के साथ वैवाहिक संबन बनाना चाहते हैं इसको हम इस तरीके से समझते हैं कि अगर कोई लड़का किसी लड़के के साथ प्यार करता है वैसे आज के समय में जिस तरीके की फिल्म में बॉलिवूड के अंदर बनाई जा रही है वेब सिरीज का जमाना आज के समय है तो जिस तरीके का content आज OTT platforms पर बनाया जा रहा है उसमें हम homosexual लोगों की बाद बड़े अराम से समझ सकते हैं इसका मतलब होता है gay या फिर महिलाओ के लिए इसमें हम शब्द इस्तमाल करते हैं lesbian तो इसमें जब कोई लड़का किसी लड़के के लिए कई किस्म के आकशन महसूस करता है इसमें वो लड़का अपना वैवाहिक जीवन उसी एक लड़के के साथ बिताना चाहे तो इसे हम धारत 377 के अधीन मानेगा यानि ये चीज सेक्शन 377 के अंडर में होगा एक जमाना था जब हिंदुस्तान के अंदर सेक्शन 377 लागू नहीं थी लिकिन अब भारत में ये तमाम वाक्याद वैद है यानि कि आज किसी शक्स के पास ये अधिकार नहीं है कि वो किसी भी शक्स की आजादी छीन सकता है 2010 में अलिगण मुस्लिम उनिवर्सिटी के अंदर भी एक ऐसे ही वाक्या ने अंजाम लिया था लेकिन आखिर क्या था वो वाक्या ये जानेगे हम सिर्फ और सिर्फ कथा पर दरसल अलिगण मुस्लिम उनिवर्सिटी के अंदर एक मराथी प्रोफेसर था जिनका नाम था ये एक शक्स का नाम था नाम एक बार फिर सुने शरी निवास रामचंद्र सिरस प्रोफेसर सिरस के नाम से 2010 में मीडिया ने भी इस बात को काफी उजागर गया तो 2010 में प्रोफेसर सिरस के नाम से मशूर ये शक्स आज भी मीडिया के अंदर काफी चर्चों में रहते हैं दरसल जिस दाराब 377 की बात हम आज 2023 में कर रहे हैं प्रोफेसर सिरस का ये केस 2010 का है प्रोफेसर सिरस एक गेश शक्स थे यानि कि प्रोफेसर सिरस के जो डिजायर्स थे वो लड़कों के लिए थे ना कि लड़कियों के लिए 2010 में अलिगण मुस्लिम उनिवर्सिटी में मराथी परहाने वाले प्रोफेसर सिरस के साथ एक ऐसा वाक्यात हुआ जिसकी आलोचना जितने अंतराश्य स्तर पर भारती स्तर पर हुई उतनी ही अलिगण मुस्लिम उनिवर्सिटी के अंदर भी कई किसम के धरने प्रदर्शन किये गए थे तो दोस्तों ये वाक्या था है फरवरी 2010 का जब प्रोफेसर सिरस रात के समय एक रिक्षे वाले के साथ अपने रूम में थे उनके रूम में जबरन दो पत्रकार जी हाँ इस बात को आप एक बार फिर से सुनें दो पत्रकार यानि दो मीडिया के लोग जबरदस्ती दाखेल ह हुए और प्रोफेसर सिरस और उनका पार्टनर जो की एक रिक्षे वाला था अलिगर के हैं अंदर उनकी बगैर कपड़ों के उन लोगों ने वीडियो बनानी शुरू करती यह वाक्या था 2010 का इस वीडियो की एक कॉपी BBC के पास जब पहुचे तो BBC के एक रिपोर्ट में भी इस बात का खुला सा किया गया है कि इंसानियत को शर्मसार करने वाली वीडियो थी वो और इस वीडियो को बनाने के बीचे दो पत्रकार मौजूद थे प्रोफेसर सिरस के कमरे में जबरदस्ती दाखिल होने के बाद और मैसे एक शक्स ने प्रोफेसर सिरस से ये सवाल किया कि हम पत्रकार हैं क्या हो रहा है यहाँ लॉंग शॉट लो लॉंग शॉट तुम रिक्षे वाले के साथ एक प्रोफेसर यहां कैसे तो ये सवाल पूछे गए थे उसी वीडियो के दरम्यान प्रोफेसर सिरस थे प्रोफेसर सिरस ने इस बात का खुला सक किया कि वहां अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी थोड़ी दिर बाद मेरे ही कमरे में आए और उन्होंने बीच बचाव करने के बजाए उन मीडिया के लोगों से कुछ बात करी थी इलाबाद हाई कोट में जब प्रोफेसर सिरस का ये केस चल रहा था उस समय अलिगर्ड मुस्लिम उनिवर्सिटी के कई प्रोफेसर ने प्रोफेसर सिरस के खिलाब अपने बयान दिये जिसमें एक बयान ये भी था जिसमें AMU जन संपर्क अधिकारी रहत अबरार ने कहा कि सिरस को एक रिक्षा चालक के साथ यौन संबंद बनाते हुए कैमरे में कैद किया गया था यह एक घोटाला है जिसे कोई भी प्रतिष्टित संस्थान नजर अंदाज नहीं कर सकता इसलिए उन्हें आदेश द्वारा निलंबित कर दिया गया प्रोफेसर पीके अब्दुल अजीज जी हाँ प्रोफेसर सिरस की जब ये वीडियो अलिगण मुस्लिम उनिवर्सिटी इसके वरिष्ट अधिकारियों के पास पहुची तो प्रोफेसर सिरस को अलिगण मुस्लिम उनिवर्सिटी से निलंबित कर दिया जहां उस समय AMU, प्रोफेसर सिरस के खिलाव काई किसम के बयान बाजी करी, तो उन्हें निदंबित करने पे उन्हें कोई कसर नहीं छोड़ी, इसके लग सिरस को और भी कई तरीकों से प्रताडित किया गया, उनका सरकारी क्वार्टर उनसे खाली करा लिया गया, इसके लाव ऐसे बहुत से प्रोफेसर सामने आये थे, जिन्होंने इस बात को इलावाद हाई काउट के सामने रखा, कि अगर सिरस गे है, यानि कि अगर सिरस को महिलाओ के जगा पुर्शों में दिलजस्पी है, तो ये सिरस का व्यतिगत मामला है, इसमें युनिवरसिटी का कोई रोल नहीं होना चाहिए, और इसके लग, अगर सिरस किसी मर्द के साथ भी यौन संबंद बना रहे थे, तो वो अपने कमरे में, वो अपने घर में थे, ना कि युनिवरसिटी के अंगर, ऐसे भी बहुत से लोग 2010 में ही सिरस के सपोर्ट में खड़े भी हुए थे, सिरस को अपन मिठ सका या नहीं, यह जानेंगे हम अपनी इस वीडियो के अगले पाट में, दोस्तों वीडियो पसंद आयों तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें और साथी बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे तमाम वीडियो की नोटिफिक